आज सूरत कोर्ट ने राहुल गांधी जी को दो साल की सज़ा सुनाई। एक चुनावी सभा में उन्होंने कुछ बोला था, उसके ऊपर केस चल रहा था, मानहानि का केस था, उसमें दो साल की सज़ा हो। अब उनको देखने से क्या लगता है? एक तो आप देखे ही होंगे, शेर आया शेर आया ऐसा कह के ये लोग जो इसके इनके आसपास बिछे हुए लोग हैं, एक तो शब्दों की मर्यादा उनको खुद भी नहीं पता है। एक आप देखे ही होंगे इनको, एक तो ये किसी संस्था के विषय में आर एस एस सावरकर जी का तो एकदम इज्जत नहीं करते, जैसे भाषा बोलते हैं ये लोग। ये तो भाषा के किसी भी स्तर पर नहीं सोचना चाहिए, मगर congress के लोग ऐसे भाषा बोल रहे हैं। एक प्रवक्ता तो राजा की तरह व्यवहार करते हैं, राजा जैसे बोलते हैं ना, उनको कुछ हो चाहे ना हो, उनको कुछ हो चाहे ना हो, मगर उनके प्रवक्ता राजा की तरह व्यवहार करते हैं, किसी को बोलने नहीं देते हैं, केवल टीवी पर, बाकी हर जगह फेल है। <laughs> पहले उनके एक प्रवक्ता, राष्ट्रीय प्रवक्ता थे, वो भी ऐसे बोलते थे कि पता नहीं लगता था कि कैसे बोले, सच्चाई उनको दिख रही है कि नहीं दिख रही, सामने दिख रही कि नहीं दिख रही, पता नहीं उनको क्या भी जाते हैं राहुल गांधी जी और सोनिया गांधी जी को क्या सलाह दे के आते हैं। बाद में उन्होंने ऐसे ऐसे कहना चालू कर दिया, किसी को भी जीतने नहीं देते, पता नहीं। देखिए एक बात बताएं, bjp वालों पर इन्होंने इतना कटाक्ष किया, सावरकर जी पे किया, आरएसएस पे किया, उनके ऊपर भी किया, मगर वो लोग अपने सिद्धांत से हटे नहीं, अपनी जगह पर खड़े रहे, अपनी बातों को कहते रहे, जनता को समझ में आया जैसे भी रहा। आप क्यों क्षेत्रीय दलों को, एक दिल्ली में पार्टी है हिट एंड रन वाली, वो तो किसी पे इल्ज़ाम लगाते रहते हैं और इल्ज़ाम लगा के फिर उड़ जाते हैं, वो तो किसी पे इल्ज़ाम लगा देंगे, उसके बाद कुछ करना तो है नहीं, उसके तो मंत्री जेल में जा रहे आ रहे हैं, मुख्यमंत्री चला गया, फिर भी वो बोलते रहेगा नहीं हुआ, यहाँ घोटाला हुआ, वहाँ के बताते रहे, यहाँ बताते रहेगा, अपना नहीं बताएगा, जिसको चुना उसको नहीं बताएगा, अपने को अभी भी ईमानदारी का तकमा लेके घूम रहा है। तो आप क्षेत्रीय दलों की तरह उसी हिट एंड रन की पोजीशन में क्यों घूम रहे हैं? आप जिसको कह रहे हैं, जब जानते हैं कि जनता उसको स्वीकार करके चल रही है, आगे उनकी सरकार है, फिर भी आप लोग, आप लोग उस पर ही कटाक्ष पे कटाक्ष किया जा रहा है। करिए जो आपको अच्छा लगे वो करिए, पर मुझे नहीं लगता कि congress के इससे कोई फ़ायदा होने वाला है। और अगर, अगर ऐसे ही भाषा का इस्तेमाल करते रह गए तो और भी नुकसान होने वाला है, नीचे जाने वाला है ग्राफ। और उनका क्या है, उनका तो कुछ लूटने वाला है नहीं, नया है, जो भी करेंगे उनको कुछ फ़ायदा हो जाता है तो वो लोग अपना चाक लेते हैं। अब क्षेत्रीय दलों की तरह क्षेत्रीय दलों में जो लोग भी जाते हैं वो क्या मुख्यमंत्री बनने के लिए जाते हैं? वहाँ कोई मुख्यमंत्री का पद है? क्षेत्रीय दल तो एक ही स्टेट की पार्टियां हैं, वो वहाँ मुख्यमंत्री का पहले से रिजर्वेशन है, उसके बाद तो आप सांसद विधायक कुछ भी बन सकते हैं, इधर से उधर बन सकते हैं, केवल आपको वही काम करना है। क्षेत्रीय दलों में जाने के बाद लोगों के क्या है, लोग लोग तो सांसद विधायक मंत्री तक सीमित हैं, वो लोग भी जानते हैं, सब लोग जानते हैं। अरे लोकसभा राज्यसभा में पहुँच जाएंगे, अगर कहीं मौका मिला भी तो क्या करेंगे, प्रधानमंत्री तो वही बनेंगे ना। आप क्यों कर रहे हैं, आपके यहाँ तो पहले से ही रिजर्वेशन पड़ा हुआ है, आप ऐसे कर रहे हैं, जबकि देख रहे हैं कि कोई भी तरीके से जो आदमी अपने जगह से अपने सिद्धांत से हट जाता है तो उसके क्या पूछ, उसके कुछ नहीं होता है। आपको पता नहीं कौन लोग सलाह दे रहे हैं कि ऐसे ऐसे बातें करिए। आप विदेश में जाकर भी ऐसे कहते हैं, हिंदुस्तान में एक प्रवक्ता ट्विटर पर जीत ले, ट्विटर पर लड़ाई जीत लीजिए और जीत ही जा रहे हैं। कहने का मतलब ये है कि ट्विटर पर ट्वीट तो सबसे ज़्यादा उन्नीस बीस और ख़राब भाषा का इस्तेमाल तो आपके ट्विटर हैंडल से हो रहा है। इस सब में तो हो रहा है ना, बीच में कोई कर रहा था, हाँ सब लोग कर रहे हैं, मगर उसमें आपका ज़्यादा ही दिख रहा है। जो कभी भी नहीं सोचता था कि हाँ congress के ट्विटर हैंडल से, congress के लोगों के हैंडल से ऐसा आएगा। अरे कोई कर रहे हैं, जो लोग कर रहे हैं जिनको सफलता थोड़ा मिल जा रही है, वो त्वरित सफलता है, कुछ दिन के बाद वो खुद ही खुद मरमरा के चले जाएंगे। आपको भी यही करना है तो करते रहिए। बाकी तो सब हम हमारे समझ में आया कि कुछ मर्यादाएँ सुरक्षित रखनी चाहिए और आप लोगों को तो ज़्यादा ही रखना चाहिए। जो लोग भी बड़ी पार्टी हैं उनको ज़्यादा ही रखना चाहिए और जनता धीरे धीरे समझ जाती है, अगर किसी में कमियां होंगी तो वो ढूंढ लेगी। सफलताएं असफलताएं होती रहती हैं, मगर सब लोग अगर सही से रहेंगे तो सही से चलेगा, चाहे वो कोई भी हो, चाहे क्षेत्रीय दल हो, चाहे राष्ट्रीय पार्टियां हों। अगर कोई आप किसी न किसी सिद्धांत से ही आपको सफलता मिलेगी, चाहे कोई भी हो। मुझे भी कोई बात कहने से पहले दस बार सोचना पड़ता है कि मैं किसी को क्यों कुछ उन्नीस बीस बोलूँ। जैसे आप वैसे ही करेंगे समाज में प्रभाव जाएगा। आप न करें अच्छा रहेगा। सबको सलाह दें और जो भी है वो पहले से जो भी जैसा भी है सही से बना ले। और सज़ा का तो सस्पेंशन अभी है, बाकी जो आगे होगा वो देखा जाएगा। मगर आपको इस चीज़ पे मुझे लगता है कि रियलाइज करना चाहिए कि सही से रहना चाहिए, क्योंकि विपक्ष में आपका भी कोई रोल बनता है, उसको निभाने का प्रयास करना चाहिए। जैसा भी हो, कब क्या होगा चुनाव परिणामों के बाद वो तो कोई नहीं जानता, मगर आज जैसा भी हो उसको करना चाहिए। कोई अगर जीत हार हो गई है तो ये स्वीकार कर लेना चाहिए कि अगला प्रधानमंत्री ये जीत उसी की हुई है। जब तक ये स्वीकार नहीं किया जाएगा तब तक समस्याएं रहेगी मेरे हिसाब से। <laughs> बाकी आप जाने।